तो ये संसार एक दीर्घ स्वप्न है जिसमें हम सो गए हैं, और सोकर स्वप्ने में उलझकर हमको विस्मरण हो गया है अपने सम्राटत्व का। जब गुरु चरणों के ध्यान के द्वारा आंख खुलेगी तो हंसी आएगी कि आश्चर्य है, जिसको हम कभी खो नहीं सकते थे उसको हम भूल चुके थे। जो हमसे कभी मुंह नहीं मोड़ता उससे हम मुंह मोड़े बैठे थे। जो कभी हमको नहीं भूलता, हम सो जाते हैं, हमारी सांस चलाता है, उसको हम भूल बैठे थे। सूर्य कभी खोया नहीं है, बीच में बादल आ जाते हैं। या कोई ऊंचे पर्वत हो तो सूर्योदय होने के बावजूद भी हमें सूर्य के दर्शन नहीं होते हैं। पर कोई व्यक्ति बादलों के वितान को चीर कर चला जाए जहाज में बैठकर, तो पाएगा कि बादल तो नीचे रह गए, अब मेरे और सूर्य के बीच कोई दीवार नहीं है, बादल नीचे रह गए। ये सत्संग से पता चलता है, और सत्संग से सोई हुई अनुरक्ति जाग जाती है, सोई हुई विरक्ति जाग जाती है, सोई हुई संभावनाएं करवटें लेने लगती है। इसलिए जीवन में नाम जप की अपेक्षा भी सत्संग बहुत ऊंचा साधन है। नाम जप बहुत अच्छा है, पर नाम जप से भी कोई जागृत महापुरुष के चरणों में बैठना वो बहुत ऊंची बात है। मीरा जागृत महापुरुष के चरणों में बैठी, आज तक मीरा अलोप नहीं हुई, और मीरा ने अर्जुन को भी पीछे कर दिया। अर्जुन के सामने तो कृष्ण भगवान थे, पर मीरा ने अपने और कृष्ण के बीच जो 5000 साल की दूरी थी वो खत्म कर दी। मीरा से भगवान दूर न रहे। तो आज ऐसे जागृत गुरु का सत्संग मिलता है, फिर भी जीवन में जागृति क्यों नहीं आती? कारण क्या है? जहां गीता में श्री कृष्ण ने संन्यास की व्याख्या की है 5वें अध्याय में, शायद वो सन्यासी नहीं बन पाया था।
ज्ञेयः सनित्य सन्यासी यो न द्वेष्टि न कांक्षति निर्द्वंदो ही महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते। जो किसी में राग नहीं करता, जो किसी से द्वेष नहीं करता, जो किसी चीज की इच्छा नहीं करता कि मुझे ये मिल जाए, वो नित्य सन्यासी है। भले उसने सन्यास का वेश धारण नहीं किया, पर ज्ञेयः स नित्य सन्यासी, वो नित्य सन्यासी है। ये श्री कृष्ण भगवान का वचन है। वो नित्य सन्यासी है जो अपनी ऊर्जा का जो स्रोत है उस तरफ मुड़ जाता है, जो अपनी ऊर्जा का बहिर्गमन नहीं करता, अधोगमन नहीं करता, अपितु ऊर्ध्वगमन कर लेता है। आपने अगर गीता पढ़ी होगी तो उसमें एक श्लोक पढ़ा होगा, भगवान कहते हैं देवों में कामदेव मैं हूं। कितनी बढ़िया बात है। भगवान ने और किसी देव का नाम नहीं लिया, अपितु कामदेव का ही नाम क्यों लिया? रुद्राणाम शंकराचास्मि, रुद्रों में शंकर मैं हूं ये कहा, पर देवों में कामदेव मैं हूं, और किसी देव का नाम नहीं लिया कि ये देव मैं हूं, नहीं, देवों में कामदेव मैं हूं। और आप देखो दुनिया में अच्छे अच्छे कहलाने वाले भक्त भी इससे डरते हैं, इससे डरते हैं कि मेरे को काम विकार सताता है। अरे सताता है तो अभी तुमने जाना ही नहीं कि ये देव है, ये राक्षस नहीं है। और भगवान ने कहा देवों में कामदेव मैं हूं। देखो 7 केंद्र हैं हमारे शरीर में, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धाख्य, आज्ञा चक्र, सहस्त्रसार। इसमें अनाहत चौथा चक्र बीच में है, उसका अनाहत नाम है, और वो भावनाओं का केंद्र है। जितना व्यक्ति अपने गुरु के चरणों का उपासक होगा उतना व्यक्ति के भावों की शुद्धि होगी, और भावों की शुद्धि होगी तो अनाहत चक्र से यात्रा उसकी ऊपर की होगी। अनाहत से विशुद्धाख्य पे आएगा, विशुद्धाख्य से आज्ञा चक्र की ओर जाएगा, आज्ञा चक्र से सहस्त्रसार। उसकी ऊर्जा का फिर अधोगमन नहीं होगा, अनाहत से फिर नीचे की यात्रा नहीं होगी। तो उसके जीवन में वो देव कामदेव होगा, काम राक्षस नहीं होगा। अगर ऊर्जा अनाहत से नीचे की ओर जाती है तो काम राक्षस है, और ऊर्जा अनाहत से विशुद्धाख्य की ओर जाती है तो कामदेव है। अगर ये राक्षस होता तो शिवजी ने कामदेव को जलाने के बाद वरदान क्यों दिया कि जब धरती पर कृष्ण का अवतार होगा तब तुम कृष्ण के पुत्र होकर जन्मोगे।
भस्मासुर तो भस्म हो गया शिव जी की लीला से, परंतु कामदेव को फिर जीवन दिया है। तो इससे डरना नहीं है, इस ऊर्जा का ऊर्ध्वीकरण करना है। और ये ऊर्जा का ऊर्ध्वीकरण हो उसके लिए ध्यान सर्वोत्तम उपाय है। और ध्यान कैसे करना, अच्छे अच्छे बेचारे चूक जाते हैं। ब्रिटेन में एक विचारक हुआ, और मैं उसको विचारक न कह के मैं तो कहूंगा वो आदमी थोड़ा ना समझ रहा होगा। उसका नाम था डेविड ह्यूम। ब्रिटेन में उसने उपनिषदें पढ़ी अपने भारत की, और उपनिषदें पढ़कर उसने देखा कि भाई उपनिषदों में बार बार महिमा आती है कि अंतर्मुख हो, अंतर्मुख हो, अंतर्मुख हो, ध्यान करो। तो मैं जरा देखूं। तो वो विज्ञानी बैठा आंख बंद करके। अब आंख बंद करके बैठे कोई सीधा उसका ध्यान लग जाए, अच्छे अच्छे चूक जाते हैं। उसके जीवन में तो कोई गुरु नहीं थे, कोई सत्संग नहीं सुना था, सेवा नहीं की थी, तो कैसे ध्यान में गहरा उतर पाता। वो बैठा और उसके मन में विचार, फालतू कल्पनाएं शुरू हो गई। आंख खोलकर उसने कलम चलाई कि उपनिषदों में जो लिखा है ध्यान आदि के बारे में, ये सब बकवास है, ये कुछ नहीं है। आंखें बंद करके बैठो तो अंदर कल्पनाएं चलती रहती है, फालतू विचार चलते रहते हैं, तो क्यों अपना समय खराब करना, छोड़ो, ये ध्यान व्यान कुछ नहीं है। कैसा ना समझ आदमी रहा होगा, आप सोचो। पर यह आदमी अगर थोड़ा और शांत बैठता, धीरज रखकर किसी पवित्र स्थान में बैठता, शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरम आसनम आत्मना, स्थिर होकर बैठता, थोड़ा इन विचारों के प्रवाह को दृष्टा बनकर देखता, तो जरूर देखते देखते विचार खो जाते, कल्पनाएं खो जाती और दृष्टा रह जाता, शांति की अनुभूति उसको हो जाती। परंतु ये व्यक्ति किसी तत्वज्ञानी गुरु के चरणों में आया नहीं था, इसीलिए बेचारा विक्षिप्त होकर रह गया। देखो, तेज धूप से आप बाहर से आ रहे हैं, गर्मी की चिलचिलाती धूप है, एकदम कड़क कड़ी धूप है, और आप तेज धूप से घर के अंदर प्रवेश करते हैं, तो आपने कभी ये नोट किया है कि तेज धूप से घर के अंदर प्रवेश करते ही चारों ओर अंधेरा दिखने लगता है? अपन बोलते हैं कि अरे क्यों अंधेरा करके क्यों बैठे हो, लाइट वाइट करो जरा, अंधेरे में क्यों बैठे हो? अंधेरा नहीं है, आप तेज धूप से आए हैं, आंखों को कम रोशनी से तालमेल बिठाने के लिए थोड़ा समय दो। हमारी आंखें तेज धूप जो है बाहर की उस पर स्थिर हो गई थी, अब अंदर तेज धूप नहीं है, तो अब क्या करें अंदर देखने के लिए कि थोड़ी प्रतीक्षा करें, थोड़ा आराम करें, तो धीरे धीरे उजाला अपने आप हो जाएगा। उजाला तो था ही, हम जरा बाहर भटकने के आदी हो गए हैं, इसलिए अंदर जाते हैं ना तो लगता है कि कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, फालतू विचार ही है, फालतू चिंतन है, फालतू कल्पनाएं हैं, ध्यान तो लगता नहीं है। आदत पुरानी है बहिर्मुखता की, आदत पुरानी है ज्यादा शब्दों में उलझने की, निशब्द में शांति पाने का अभ्यास नहीं है, निशब्द में विश्रांति पाए हुए कोई सदगुरु नहीं है। इसीलिए ध्यान में, साधना में हमारी उन्नति नहीं हो पाती। दृढ़ प्रतिज्ञता का सहारा लेकर बैठे, देखो कितना आनंद आता है। फिर दृश्य न रहेगा, प्रकाश रह जाएगा। देखो, आप फूल को देख रहे हो कभी या किसी वस्तु को देख रहे हो, तो आप उस समय अंदर में सावधान होकर विचारो, वो देखना भी ध्यान बन जाएगा। किसी वस्तु को देख रहे हैं, कल्पना करो आप फूल देख रहे हैं, तो ये देखो कि फूल अलग है, मैं फूल नहीं हूं, मैं फूल को देखने वाला हूं। निरीक्षण करते रहें, देखते रहें। अपने मन के विचारों को फिल्म के चित्रों की तरह पर्दे पर चलते हुए देखते रहो। मन में जो विचार चल रहे हैं, एक विचार, दूसरा विचार, तीसरा विचार, चौथा विचार, कभी भी उनके बारे में सोचो मत। मेहरबानी करके। हमसे भूल क्या होती है कि मन में जो विचार चलते हैं ना, हम उनके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। ऐसा होगा तो, ऐसा होगा तो, आया विचार और उसके बारे में सोचना शुरू कर दिया। तो इससे क्या घाटा होता है पता है? इससे घाटा ये होता है कि चिंतन रूपी दृश्य के साथ जुड़ जाते हैं। मन के विचारों को देखना चाहिए, उनके बारे में सोचना नहीं चाहिए। जब उनके बारे में आप सोचोगे तो पक्की बात है ध्यान नहीं लग पाएगा, आप ऊब जाओगे, तंद्रा घेरेगी आपको, फिर नींद आने लगेगी। यही कारण है कईयों को झोंके आने शुरू हो जाते हैं। धीरे धीरे उनके बारे में सोचना शुरू कर, सोचो मत ना, देखो जैसे फिल्म के पर्दे पर एक दृश्य, दूसरा दृश्य, तीसरा दृश्य, फिल्म भी तो 3 घंटे में, 2.5-3 घंटे में पूरी हो जाती है। तो ये मन के पर्दे पर जो दृश्य चल रहे हैं ये भी जल्दी पूरे हो जाएंगे। केवल उनके बारे में सोचो मत, बस केवल उनको देखो, उनसे जुड़े ना, केवल उनको देखें, निरीक्षण करते रहें। निरीक्षण करते करते आहिस्ता आहिस्ता मन कल्पनाओं से रिक्त होने लगेगा। पर सोचना शुरू करेंगे तो दृष्टा न रह पाएंगे, दृश्य में तल्लीन हो जाएंगे। इसलिए सभी के चरणों में मेरी प्रार्थना है। मैं बहुत विचार किया कि इस बार इस पतित पावनी भगीरथी गंगा के तट पर हम अंतर यात्रा ठीक से हो उसके कुछ सूत्र समझ लें। हमारी सब साधकों की अंतर यात्रा बढ़िया होगी तो बाहर की यात्रा भी एकदम बढ़िया होगी। व्यवहार में भी हम हर जगह कुशल होंगे। रोता बिलखता हुआ गिड़गिड़ाता हुआ जीवन नहीं, सम्राट की तरह दिव्य जीवन जिए, तेजस्वी जीवन जिए। मैं दुखी हूं, जरा देखो मेरे हाथ में क्या है, मेरे हाथ की रेखाओं में क्या लिखा है, विदेश गमन है कि नहीं है, पैसा लिखा है कि नहीं है। अरे हम ऐसे हो सकते हैं दूसरे के लिए संकल्प करें तो उसके पास भी पैसा आ जाए, उसका विघ्न दूर हो जाए, उसका कष्ट दूर हो जाए, और हम स्वयं गिड़गिड़ाएं मैं दुखी हूं, मैं दुखी हूं, मैं दुखी हूं। दीनता को त्याग नर, दीनता को त्याग दें। जीने की एक कला गुरु चरणों में बैठकर सीखें। एक बार क्या हुआ कि एक आदमी की पत्नी जो थी ना, वो उसको गाने का बहुत शौक था। कईयों को गाने का बहुत शौक होता है। एक कैसेटें सुन सुनकर भजनों की और फिल्म की तर्जों पर बने हुए गीतों की कैसेटें सुन सुनकर कईयों को शौक जगता है कि मैं भी गाऊं, मैं भी गाऊं, मैं भी गाऊं। कईयों को होता है। फिर भले उनको कुछ सुर का पता ना हो पर गाएंगे जरूर। तो वो पत्नी भी गाती थी उसकी। पति बेचारा ऊब चुका था उसके बेसुरे सुर से। संगीत का ज्ञान नहीं था उसको। एक दिन पति ने भी ठान ली कि इसको भी मैं सबक सिखाऊं। पति एक वीणा खरीद लाया। वीणा, वीणा देखिए सरस्वती माता के हाथ में, या वीणा वरदंड मंडित करा, वो वीणा खरीद के लाया और घर पे बैठकर वीणा के केवल एक ही तार को तुनतुनाता था, बस एक ही तार।
बस ये एक ही तार बजाता रहता। सुनते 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 आखिर पत्नी बेचारी चुप हो गई, उसका सुर खो गया, पर इसका सुर काम कर गया। अब पड़ोसी परेशान हुए, ये एक ही सुर छेड़े जाए। सुन रहे हैं ना आप? अब ये खाली ऐसा ही बजता रहे तो आपको भी परेशानी होगी कि क्या बजा रहे हैं, क्यों बजा रहे हैं। वो बजाता जाए। आखिर एक पड़ोसी से रहा न गया, उसने कहा भाई साहब बात समझ में नहीं आती, आप एक ही तार को क्यों छेड़ रहे हैं? वो बोले तुमको पता नहीं है, तुम खाली सुनो। वो फिर बजाए। दूसरे पड़ोसी ने पूछा क्या बात है, एक ही तार को क्यों छेड़ रहे हो, और कई संगीतकार तो कितने तारों को छेड़ते हैं। बोले वो असली तार को खोज रहे हैं, मेरे को असली तार मिल गया है इसलिए मैं इसको ही छेड़ रहा हूं। हे भगवान, मैं तो बोले यही बजाऊंगा, मेरे को असली तार मिल गई। असली तार नहीं है, वीणा खरीद लेने से किसी को वीणा बजाना नहीं आ जाता। उसी प्रकार मनुष्य जन्म ले लेने से ही किसी को जीवन जीना नहीं आ जाता, वो तो किसी गुरु के चरणों में बैठकर सीखो। वीणा बजाना सीखना है तो किसी संगीतकार के पास बैठकर सीखना होगा। उसी प्रकार जीवन सीखना है तो किसी सदगुरु के चरणों में, जिनको स्वयं तत्व का साक्षात्कार हुआ है, ऐसे गुरु के चरणों में बैठने से बात समझ में आएगी, नहीं तो जीवन संवरेगा नहीं। एक बाप अपने बेटे को मार रहा था, खूब मार रहा था, थप्पड़ मारे, बाल पकड़ के नोचे। तो किसी पड़ोसी ने कहा इतना क्यों मार रहे हो बेटे को? बोले मैं कल बंबई जा रहा हूं इसलिए। तुम बंबई जा रहे हो तो बेटे को मार रहे हो क्यों? बंबई जाना और बेटे को मारना, ये बात कोई संगति बैठती नहीं है। बोले कल इसका रिजल्ट आने वाला है इसलिए, मेरे को पता है ये फेल होगा, इसलिए इसकी पिटाई अभी से कर रहा हूं, क्योंकि कल मैं तो होऊंगा नहीं, बंबई जा रहा हूं, कुछ दिनों के बाद आऊंगा। बाप को बेटे पर ऐसा विश्वास है कि ये फेल ही होगा, और बाप भी कैसा कि बेटे को मारकर सुधारना चाहता है, पीट कर सुधारना चाहता है। वो बेटा बाप का विरोधी बन जाएगा।
मारपीट से कोई सुधर नहीं सकता। उसके अंदर के केंद्रों की यात्रा सही हो जाए, जो ऊर्जा उसकी अधोगति की ओर जा रही है, ऊर्जा का ऊर्ध्वीकरण सिखा दो, बस। कोई ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो फिर से आपके चरणों में प्रार्थना करूं, 7 केंद्र हैं, इसमें चौथा अनाहत चक्र भावनाओं का है, वहां से ऊपर की यात्रा हो। और वो ये उपाय इसमें बड़ा कारगर सिद्ध होगा हम साधकों को कि जो विचार चल रहे हैं उनको देखो, उनके बारे में सोचो मत, तो आहिस्ते आहिस्ते वो कल्पनाएं खो जाएगी, देखने वाला रह जाएगा। अभी भी शांति से आप बैठे हैं, थोड़ा विचार करें 3 बातों का। मैं कौन हूं, मुझे क्या चाहिए और मेरा किससे संबंध है। ये जरा शांति से जीभ को तालों में लगाकर विचारो, अपने से ही प्रश्न करो, मैं कौन हूं, मुझे क्या चाहिए। अगर मैं शरीर मानता हूं अपने को तो मेरी कई तरह की इच्छाएं हैं, पर अगर मैं अपने को शरीरी मानता हूं और मेरा संबंध ईश्वर से, गुरु से है, तब तो मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं कौन हूं, मुझे क्या चाहिए, इस संसार में मेरा किससे संबंध है, किससे रहेगा। अभी जो शरीर के साथ जुड़कर हम संबंधों को अपना मान रहे हैं, क्या वो सदा रहेंगे? या जिस शरीर से जुड़कर किसी को अपना मानते हैं, क्या वो शरीर सदा रहेगा? नहीं। तो सिद्ध होगा कि मैं देह नहीं हूं, मैं देही हूं। देही नोस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा। देही के देह में परिवर्तन है, मुझ में नहीं।
विचार अनुगत समाधि में प्रवेश मिलने लगेगा। निर्विचार और निर्विकार स्थिति होने लगेगी। निर्विचार और निर्विकार स्थिति का नाम ही ध्यान है। कई लोग गुरुदेव की तस्वीर सामने रखकर एक टक देखने का अभ्यास करते हैं, परंतु उसमें भी कईयों को सफलता नहीं मिल पाती। कारण क्या है? कारण यही है कि आंखों के द्वारा देख रहे हैं पर मन की आंखों से किसी और को देख रहे हैं, इसीलिए तार जुड़ नहीं पाया। नहीं तो बिजली से संबंध होते ही करंट आ जाता है। मुर्दा आंखों से देखते हैं, जीवंत आंखों से नहीं देखते। जीवन भी ऐसा ही जीते हैं ना, निस्तेज जीवन। माला लेकर बैठे, चार माला की और झोंका आ गया, आंखें बंद करके ध्यान के लिए बैठे तो नींद आने लगी, जमाइयां आने लगी, उबासियां आने लग गई। क्यों? अपना साखी आप है, निजमन माही विचार, नारायण जो खोट है वाको तुरंत निकाल। तन बिनु वेद भजन नहीं वरना। काकभूषणी कहते हैं शरीर होगा तो भजन होगा, इसलिए मैं मर जाऊं मेरा कोई नहीं है, मरे तुम्हारी बला, तुम कभी भी मत मरो। जीवे मह शरद शतम, 100 साल जीने का संकल्प करो कि मौत आएगी तो मैं मौत और मेरे बीच पहाड़ खड़ा कर दूंगा, भगवान के नाम का पहाड़, भगवान की भक्ति का पहाड़। बाकी बकवास तो कई लोग कर देते हैं, मौत को हरा देंगे, मौत को हरा देंगे। अरे तू क्या मौत को हराएगा? सब काल के अधीन है और काल भगवान के अधीन है। काल की सब पर नजर है पर भगवान की काल पर नजर है। करालम महाकाल कालम कृपालम।